नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे भ्रष्टाचार से संबंधित केंद्रीय सतर्कता आयोग में की गई शिकायत की स्थिति पर rti कैसे लगा सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे इतना शेयर करें कि इसकी जानकारी हर भारतीय को हो सके तथा इसका लाभ हम लोग ले सकें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग केंद्रीय सतर्कता आयोग में rti कैसे लगाएंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो जिन्हें प्रपत्र का rti के लिए फॉर्म होगा वो फॉर्म भर देंगे, जिन्हें फॉर्म ना हो तो वो साफ से सादे कागज़ पर अपना rti आवेदन लिख सकते हैं तथा टाइप भी करवा सकते हैं। तो भ्रष्टाचार से संबंधित जानकारी के लिए केंद्रीय सतर्कता आयोग में शिकायत की स्थिति के लिए rti कैसे लगाएंगे आप लोग देखें, बिना स्किप किए हुए अवश्य पूरा देखेंगे, जिससे हर तरह से आपको समझ में आ सके कि हम लोग किस तरह किसी भी सतर्कता आयोग में rti लगा सकते हैं। सूचना अधिकार अधिनियम के तहत प्रपत्र को द्वारा rti लगाई जाती है, लिख देंगे। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, केंद्रीय सतर्कता आयोग का कार्यालय, यहाँ पता दे देंगे। आवेदक अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे, पिन कोड अवश्य देंगे। चार में मांगी गई जानकारी, तो पहला है केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा दिनांक एक एक दो हज़ार इक्कीस से एक बाईस दो हज़ार बाईस। कहने का मतलब मैंने एक वर्ष के बीच में आप लोग जिस भी डेट दिनांक के बीच जानकारी लेना चाहते हैं यहाँ पढ़ेंगे के बीच प्राप्त की गई शिकायतों का संक्षिप्त विवरण, क्या शिकायत गुमनाम थी, शिकायत की तिथि, उस अधिकारी या प्राधिकरण का पूरा विवरण जिनके खिलाफ शिकायत की गई थी, इसकी जानकारी मांग रहे हैं। दूसरे में है उपयुक्त प्रयुक्त में से कौन सी शिकायत को शीघ्र खारिज कर दिया गया तथा कौन सी शिकायत की जांच के लिए स्वीकृत की गई, शुरुआती जांच की तिथि तथा खारिज का संक्षिप्त विवरण दें। तीसरा है आयोग की जांच के लिए स्वीकार की गई शिकायतों में से कितने की जांच बंद हो चुकी है, प्रत्येक का संक्षिप्त विवरण दें। चौथा, विभिन्न कानून, नियम, निर्देश, प्रक्रिया, मैनुअल आदि के अनुसार केंद्रीय सतर्कता आयोग में शिकायत दर्ज कराने के बाद कितने समय बाद जांच पूरी हो जाती है। कृपया ऐसे दिशा निर्देशों की प्रति उपलब्ध कराएं जिनमें शिकायत प्राप्ति से लेकर उस पर कार्रवाई और दंडारोपण तक के विभिन्न चरणों के लिए समय सीमा का वर्णन हो।
उस जो प्रति होगी वह कैसी होनी चाहिए, प्रमाणित छाया प्रति के रूप में उपलब्ध कराएं, ऐसा हम लोग अनुरोध करेंगे। जब भी कोई जानकारी, चाहे वह नियम कानून को हो या कि जो भी किसी प्रति लेना चाहते हैं, तो प्रमाणित छाया प्रति ही लेनी चाहिए। इसलिए इस बात की जानकारी हमेशा रखें और अपने आवेदन में भी प्रमाणित छाया प्रति उपलब्ध कराने के विषय में अवश्य लिख दें। किसी भी RTI आवेदन के लिए दस रुपये का शुल्क है, इसलिए हम लोग भारतीय postal order, non judicially stamp या बैंक ड्राफ्ट चेक के माध्यम से दस रुपये का शुल्क जमा कर सकते हैं। यहाँ लिख देंगे जिससे शुल्क जमा करेंगे, उसमें रसीद संख्या होती है, रसीद संख्या दे देंगे। एक ध्यान देंगे कि जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवार हैं, बीपीएल परिवारधारी हैं, उन्हें निःशुल्क सूचना दी जाती है। उनका राशन कार्ड का नंबर और उनकी छाया प्रति, राशन कार्ड की छाया प्रति को लगा देने से आपको निःशुल्क सूचना दी जाएगी। तो वो शुल्क के जगह गरीबी रेखा से होने की बात लिखेंगे तथा अपना राशन कार्ड संख्या यहाँ दे सकते हैं यदि आप निःशुल्क सूचना चाहते हैं और उस कैटेगरी में आते हैं तो अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल नंबर दे देंगे, तिथि और स्थान अवश्य लिख देंगे। मैं भागलपुर बिहार राज्य से संबंधित हूँ, इसलिए मैंने अपना भागलपुर बिहार राज्य लिख दिया है। इस प्रकार यदि हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम का प्रयोग करेंगे तो केंद्रीय सतर्कता आयोग में भी कुछ जागरूकता फैलेगी तथा उस पर भी शीघ्र कार्रवाई कर दोषी पर कठोर से कठोर दंड भी अध्यारोपित किया जा सकता है। इसलिए आप कभी यदि कोई शिकायत किए हों या ना भी किए हों तो केंद्रीय सतर्कता आयोग में RTI लगा के भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायत पर की गई जानकारी का अवश्य विवरण लें, जिससे भारत भ्रष्टाचार मुक्त हो सके। जय हिंद।